सुप्रीम कोर्ट के फैसले के सिर्फ दो दिन बाद पीएम मोदी की अध्यक्षता वाली हाई पावर सेलेक्शन कमेटी द्वारा हटाए जाने पर आलोक वर्मा ने अपनी चुप्पी तोड़ी है। CBI चीफ पद से हटाए गए आलोक वर्मा ने कहा है कि झूठे, अप्रमाणित और बेहद हल्के आरोपों को आधार बनाकर उनका ट्रांसफर किया गया है। एक समाचार एजेंसी से बात करते हुए उन्होंने कहा कि ये आरोप उस एक शख्स ने लगाए हैं जो उन्हें द्वेष रखता है। बता दें कि सीबीआई यानी केंद्रीय जांच ब्यूरो निदेशक पद से हटाए जाने के बाद आलोक वर्मा को अग्निशमन सेवा, नागरिक सुरक्षा और होमगार्ड का महानिदेशक बनाया गया है। आलोक वर्मा ने कल देर रात समाचार एजेंसी को दिए एक बयान में कहा कि सीबीआई उच्च सार्वजनिक स्थानों में भ्रष्टाचार से निपटने वाले एक प्रमुख जाँच एजेंसी है। एक ऐसी संस्था है जिसकी स्वतंत्रता और सुरक्षित और किया जाने वाला चाहिए। और आगे उन्होंने कहा कि इसे बिना किसी बाहरी प्रभाव यानी कि दखलंदाजी के कार्य करना चाहिए। मैंने संस्था की साख बनाए रखने की कोशिश की है, जबकि इसे नष्ट करने के लिए प्रयास किए जा रहे हैं।
सर ट्रांसफर आलोक वर्मा का किया गया था कि हटा दिया गया था निदेशक के पद से?
कल जो है कल उसका वहाँ से ट्रांसफर किया हाँ उससे पहले सरकार ने हटाया था।
अच्छा कल ट्रांसफर किया गया था। उससे पहले हटाया हटाया तो गया था लेकिन अच्छा कल उसका ट्रांसफर हुआ था कल।
उसको हटा के डीडरी।
इससे पहले कल ही छुट्टी से बहाल किए गए सीबीआई निदेशक आलोक वर्मा को हटा दिया गया है। सेलेक्शन कमेटी की लंबी चली बैठक के बाद ये फैसला लिया गया है। सेलेक्शन कमेटी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस ए के सीकरी और लोकसभा में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे सदस्य हैं। सूत्रों के मुताबिक बैठक में मल्लिकार्जुन खड़गे ने वर्मा को हटाने का विरोध किया, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी और जस्टिस ए के सीकरी ने सीबीसी की रिपोर्ट से इत्तेफाक जताया और उन्हें हटाने का फैसला लिया। कमेटी ने यह फैसला भी लिया है कि वर्मा के खिलाफ सीबीसी की जांच जारी रहेगी और इस बारे में बुधवार को भी बैठक हुई थी, लेकिन कोई फैसला नहीं हो सका था। गुरुवार को एक बार फिर से कमेटी की बैठक हुई जिसमें उन्हें हटाने का फैसला किया गया और आलोक वर्मा की जगह अंतरिम निदेशक रहे एम नागेश्वर राव को दोबारा अंतरिम निदेशक बनाया गया है। आलोक वर्मा को फायर सर्विसेज का डीजी बनाया गया है। आलोक वर्मा ने पिछले साल अक्टूबर में खुद को छुट्टी पर भेजे जाने के सरकार के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी थी। सुप्रीम कोर्ट ने मंगलवार यानी कि 8 जनवरी को अपने फैसले में आलोक वर्मा की छुट्टी के आदेश को असंवैधानिक बताया था और वर्मा की बहाली कर दी थी। हालाँकि सुप्रीम कोर्ट ने वर्मा के हाथ बंद रखे थे और उन्हें कोई नीतिगत फैसला न करने का निर्देश दिया था। साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सेलेक्शन कमेटी वर्मा पर लगाए गए आरोपों पर विचार करे और एक हफ्ते में वर्मा के भविष्य का फैसला करे। आलोक वर्मा ने बुधवार को दोबारा अपना कामकाज संभाला और अक्टूबर में छुट्टी पर भेजे जाने के बाद किए गए तबादलों को रद्द कर दिया। कांग्रेस नेताओं ने इस फैसले पर सवाल खड़े किए।
जिससे सीधा प्रश्न चिन्ह सीवीसी पर लगता है, सीवीसी के कार्यशैली पर कि क्या वो एक निष्पक्षता से अपने पद के जिम्मेवारियों का निर्वहन कर रहे हैं या केवल प्रधानमंत्री कार्यालय के संकेत पर सीवीसी अपने कार्य सिफारिशें कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। कि क्या घबराहट है माननीय प्रधानमंत्री को किसी भी कीमत पर सीबीआई के डायरेक्टर को हटा के अपनी मनपसंद के किसी अधिकारी को रखना चाहते हैं। कुछ चीज़ें हैं जिन पर प्रधानमंत्री <clears throat> पर्दा डालना चाहते हैं, सरकार पर्दा डालना चाहती है। वो नहीं चाहती कि सीबीआई कुछ मामलों की छानबीन करे, जांच।